हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम जो हमारे पास कोल्डड्रिंक की बोतल होती है तो उससे हम बनाएँगे प्लांटर। तो ये मेरे पास एक साइज़ की आठ बोतल हैं, छोटे साइज़ की हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं है। इनका प्लांटर बनाने से पहले फ्रेंड्स, पहले सबसे पहले हम इनके ये जो रैपर होते हैं इनके ऊपर, तो सभी रैपर को हम निकाल लेंगे। सारे रैपर हमने निकाल लिए हैं फ्रेंड्स, और निकालने के बाद अब हम कर रहे हैं बोतल का कटिंग। तो पहले हम इसमें ब्लेड से थोड़ा सा कट लगा लेते हैं फ्रेंड्स। ये ब्लेड जो है मार्केट्स में मिल जाता है, तो इससे जो है आराम से लगा लेते हैं ताकि हाथ ना कटे, बहुत ही आराम से। और उसके बाद कैंची से आराम आराम से इन बोतल को हम काट लेते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही सावधानी के साथ हमें काम करना चाहिए क्योंकि ये जो है बहुत तेज़ चीज़ें होती हैं, चोट लगने का डर ना डर रहता है, तो इसीलिए बड़े संभाल के और बड़े आराम से हमें काम करना चाहिए फ्रेंड्स। उसके बाद हम इन बोतल को जो है एक एक इंच की दूरी पर इसमें हम कटिंग लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से पहले हम एक एक इंच की दूरी पर सारी बोतल को इस तरह से काट लेंगे। आप निशान लगाना चाहें निशान लगा सकते हैं, बाकी अंदाजे से भी आप काट सकते हैं। और उसके बाद इसे थोड़ा सा पत्ती के आकार में काट लेंगे, जैसे पत्ती होती है ना पेड़ की, तो इस तरह का डिज़ाइन में इसे पत्ती के आकार का मैंने थोड़ा थोड़ा सा काट लिया है और इसे बाहर की तरफ मोड़ देंगे इस तरह से, ताकि इसमें जो है ना प्लांटर में एक डिज़ाइन बन जाए और ये देखने में फिर बाद में सुंदर लगे। तो जो भी डिज़ाइन आपको पसंद हो आप उसी के आकार से अपनी बोतल को काट के डिज़ाइन बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं, मुझे इस तरह का अच्छा लगा तो मैंने इस तरह से बना लिया। ये पत्ती के हिसाब से काट के, जैसे पत्ती होती है पेड़ की, उस तरह से काट के, और मैंने सभी बोतलों को इसी तरह से काट के फ्रेंड्स पीछे की तरफ मोड़ लिया है। अब उसके बाद हम आ गए किचन में। किचन में हमने अपनी गैस जला ली और इसके ऊपर एक पेचकस और एक मेरे पास चाकू, दोनों को मैंने गर्म कर लिया है अच्छे से। और मैं सारा काम फ्रेंड्स यहीं गैस गर्म गैस से ही करती हूँ। उसके बाद हम इनके अंदर पीछे जो है नीचे की साइड में होल कर लेंगे फ्रेंड्स, और बड़ी सावधानी के साथ आपको होल करने हैं, हाथ को बचा के। और क्योंकि मैंने यहाँ पे वीडियो तेज़ कर रखी है, बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, फिर आपको देखने में जो है टाइम लगता, तो इसीलिए मैंने थोड़ा तेज़ करके इसको बनाया है फ्रेंड्स। इसको जो है धीरे धीरे आराम से आप होल बना लीजिए। होल बनाने के बाद जो ऊपर वाला हिस्सा था इसको हम नीचे की साइड में इसमें इस तरह से लगा देंगे।
अभी होल छोटा है तो दोबारा से किया है मैंने, क्योंकि इसमें बड़ी सावधानी इसलिए है क्योंकि होल बड़ा भी नहीं होना चाहिए और छोटा होल रहेगा तो ये इसके अंदर आएगी नहीं। तो इसलिए धीरे धीरे करके हम आराम आराम से इतना बड़ा होल बना लें ताकि ये अंदर इसमें अच्छे से आ जाए। ये देखिए इसके अंदर ये फिट हो गया और इसमें अंदर की तरफ से हम फिर ढक्कन लगा लेंगे इस तरह से। तो क्या ये एक स्टैंड का काम करेगा इस तरह से। देखिए ये बनने के बाद सुंदर लगेगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए फिर मैंने इनके ऊपर जो है अब कलर कर रही हूँ मैं। तो ये मेरे पास ऑयल पेंट है फ्रेंड्स, जो क्योंकि बोतल के ऊपर आप ऑयल पेंट करते हो तो ज़्यादा दिन तक चलता है और ये अच्छा भी रहता है, ये पानी से ख़राब तो होता ही नहीं है। तो इसीलिए जो है हम जब भी प्लास्टिक की बोतल या प्लांटर बनाएं तो उसके ऊपर हमें जो है ऑयल पेंट करना चाहिए। तो ये एशियन का ऑयल पेंट है मेरे पास, तो मैं इसी को इसके ऊपर कर रही हूँ फ्रेंड्स। सर्दी का मौसम है, सूखने में थोड़ा टाइम लगता है, तो हम इसे सभी बोतलों के ऊपर ये वाला कलर करके रख देंगे। ये मैंने जो है सभी बोतलों पे कलर करके इनको, ये देखिए सब बोतल पे कलर हो गया है और मैंने इन्हें सूखने के लिए यहाँ पर रख दिया है। सूखने के बाद फ्रेंड्स इन सभी बोतल को मैं अंदर ले आई हूँ यहाँ पर कमरे में और यहाँ पर बैठ के थोड़ा सा इनके ऊपर काम करूँगी। ये देखिए मैंने सबके ऊपर इमोजी बना दिए हैं फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे इमोजी बनाने का मेरा मन था कितने दिन से कि मैं बनाऊंगी, तो मैंने ये वाले प्लांटर जो बनाए हैं वो इमोजी वाले बनाए हैं। तो मैंने इनके ऊपर ये फेस बना दिए सभी के। अब हम इनके अंदर लगाएंगे प्लांट। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम करते हैं अपनी मिट्टी तैयार। तो देखिए मुझे एक ही हाथ से काम कर रही हूँ मैं, एक हाथ में मेरे फ़ोन है और एक हाथ से ये मैंने कट्टे में जो है मिट्टी करके रख रखी है अपनी। मिट्टी को भी बड़े संभाल के रखना पड़ता है फ्रेंड्स, ख़त्म हो जाती है तो चिंता रहती है कि कहाँ से मिट्टी, क्योंकि मैं तो अपनी सारी मिट्टी इसी तरह से पहले मैंने एक टब के अंदर रख रखी थी, वो मेरी अब ख़त्म हो गई है तो इस कट्टे में रखी हुई है। तो इसमें से हम थोड़ी सी मिट्टी ले लेंगे। थोड़ी सी मिट्टी इसके अंदर कर लेंगे फ्रेंड्स। मिट्टी हमने थोड़ी सी ले ली है और इसके अंदर हम थोड़ा सा रेत भी मिला लेंगे ताकि हमारी मिट्टी टाइट ना रहे। तो थोड़ा सा इसके अंदर मैं रेत भी मिला लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए और ये मेरे पास है वर्मी कंपोस्ट, इसके मैंने दो दो किलो के पैकेट मंगा रखे हैं फ्रेंड्स तो इसमें से हम थोड़ा सा इसको भी मिला लेंगे। और मैं इसके अलावा और कोई भी फर्टिलाइज़र इसमें नहीं मिलाती हूँ मार्केट से ला के बस मेरे जितने भी ये सारे प्लांट लगे हुए हैं तो इसकी मैं जो है मैं खाली वर्मी कंपोस्ट के अलावा कोई भी फर्टिलाइज़र मैं नहीं देती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने सभी तीनों चीज़ों को एक जगह मिक्स कर लिया है, इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तीनों को। मिट्टी को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। ये मेरे एक हाथ में फ़ोन है तो मैं सारा काम एक हाथ से ही कर रही हूँ फ्रेंड्स आपको दिखाने के लिए। मिट्टी को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और ये जो मेरे यहाँ पर रखे हुए हैं इमोजी प्लांटर तो इनको हम अब बाहर लेके चलेंगे फ्रेंड्स। और बाहर लाने के बाद इनको मैंने रख लिया है और ये जो देखिए पर्पल हार्ट है, कितनी मेरे बड़ी बड़ी हो रही है गमले में। तो मैंने फ्रेंड्स इसकी कटिंग नहीं की थी क्योंकि मैं सोचती हूँ जिस टाइम मुझे कहीं लगानी होगी उसी टाइम मैं इनकी कटिंग कर लूँगी। तो आज मैं इन्हीं की कटिंग लूँगी और इन्हीं को उन प्लांटर में लगाऊँगी। पर्पल हार्ट का जो पौधा होता है फ्रेंड्स, इसे किसी भी मौसम में कभी भी आप लगा सकते हैं, इसकी कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और ये ऐसा पौधा है हमारा कि हम इसे लगा लें तो ये लग जाता है। ये कभी भी जो है बेचारा ख़राब नहीं होता, बहुत ही अच्छा प्लांट है और इसका कलर भी बहुत ही सुंदर लगता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर लाकर मैंने अपनी कटिंग रख ली है, अपने प्लांट रख लिए हैं और अपनी मिट्टी रख ली है। तो सभी प्लांट को हम यहाँ पर ये देखिए अपने प्लांटर में लगा लेंगे। तो कुछ प्लांटर में मैंने लगा लिए हैं और कुछ प्लांटर मेरे अभी बाकी हैं। तो सभी प्लांटर में मैं अपने प्लांट लगा लूँगी। सारे प्लांटर रेडी हो गए हैं फ्रेंड्स, सब में मेरे जो है प्लांट लग गए हैं। और लगाने के बाद अभी मैं इनको यहीं पर रख दूँगी थोड़ा, ये देखिए मैंने यहाँ पर लाइन से लगा दिए हैं। और इनमें थोड़ा थोड़ा हम पानी दे देंगे फ्रेंड्स। तो यहीं मेरे वाटर फाउंटेन में पानी है तो इसी में से लेके मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी इनमें दे देती हूँ। ये देखिए स्प्रे वाला फिर मशीन है मेरे पास बड़ी, इसीलिए मैंने छोटे वाला स्प्रे अभी नहीं मंगा रखा है। तो मैं इसीलिए बोतल से इसमें थोड़ा थोड़ा पानी सभी प्लांटर में डाल दूँगी फ्रेंड्स। तो आपको ये मेरे बोतल प्लांटर कैसे लगे फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप भी इस तरह से अपने सुंदर सुंदर से प्लांटर बना सकते हैं फ्रेंड्स। अगर हमारे पास प्लांटर नहीं है और हमारा पौधे लगाने का मन है तो ये देखिए जो कोल्डड्रिंक की बोतल हमारी ख़राब फेंक देते हैं हम, तो उन्हीं को हमने प्लांटर बना करके यूज कर लिया है। और ये इतने सुंदर सुंदर से पौधे इसके अंदर लगा लिए हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से हम बागवानी कर सकते हैं।
और अपने आप को खुश रख सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स पे कमेंट करें, इसे लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। ये देखिए मैं पास से आपको दिखा देती हूँ। बहुत आसान तरीके से मैंने इनको बना लिया है और मैंने पूरा का पूरा किस तरह से बनाया आपको दिखा दिया है। तो आप भी इस तरह से बना करके प्लांटर अपने बगीचे में लगाएँ और इन प्लांटर का आनंद लें फ्रेंड्स। ये देखिए प्यारे प्यारे से प्लांटर कितने सुंदर लग रहे हैं। तो ओके फ्रेंड्स, बाय।